सूरत के सेशन कोर्ट में आज मानहानि केस में Rahul Gandhi को दो साल की सजा सुना दी गई। हालाँकि उसी कोर्ट ने Rahul Gandhi को तुरंत जमानत भी दे दी। राहुल की सजा पर विपक्ष ने सीधे सीधे सरकार पर ही सवाल उठा दिए हैं। सवाल ये भी उठ रहे हैं कि क्या न्यायपालिका भी सरकार के दबाव में है? आखिर क्या है पूरा मामला, देखते हैं ये रिपोर्ट। 2024 के चुनावों को लेकर bjp डरी हुई है। ये डर Rahul Gandhi की Bharat jodo Yatra ने और बढ़ा दिया है और इसके चलते bjp संसद भी नहीं चलने दे रही है। bjp नेताओं ने Rahul Gandhi के खिलाफ मानहानि का मामला भी दर्ज कर रखा है, जिसमें गुजरात bjp विधायक पूर्णेश मोदी ने Rahul Gandhi के खिलाफ मानहानि का मामला दर्ज कराया था। दरअसल Rahul Gandhi ने बेंगलुरु की जनसभा में सवालिया अंदाज में कहा था कि सभी चोरों के सरनेम मोदी क्यों हैं। इसी मामले में सूरत की सेशन कोर्ट ने Rahul Gandhi को दो साल की सजा और पंद्रह हजार का जुर्माना लगा दिया। राहुल को कोर्ट से तुरंत जमानत भी मिल गई। कोर्ट ने सजा सुनाए जाने के साथ ही Rahul Gandhi को ऊपरी अदालत में सजा को चुनौती देने के लिए एक महीने का समय भी दे दिया, यानी Rahul Gandhi के खिलाफ एक महीने तक कार्रवाई नहीं होगी। सजा सुनाए जाने से पहले जज ने Rahul Gandhi से सवाल किए तो उन्होंने साफ कह दिया कि अपने बयान में उन्होंने किसी का अपमान नहीं किया और न ही उनका ऐसा मकसद था। वो एक राजनेता हैं और भ्रष्टाचार के खिलाफ बोलना उनका काम है, वो ऐसा करते रहते हैं। सजा के ऐलान के बाद भी Rahul Gandhi के तेवर नहीं बदले। राहुल ने एक बार फिर कहा कि डरो मत। इसके साथ ही उन्होंने ट्वीट किया, मेरा धर्म सत्य और अहिंसा पर आधारित है। सत्य मेरा भगवान है, अहिंसा उसे पाने का साधन। कांग्रेस के TWITTER हैंडल से ट्वीट किया गया, सबको पता है Rahul Gandhi तानाशाह के खिलाफ आवाज बुलंद कर रहे हैं, गलत को गलत कहने का साहस दिखा रहे हैं। इस साहस से तानाशाह घबराया हुआ है। कभी ईडी, कभी पुलिस, कभी केस, कभी सजा से डराने में जुटा है। Rahul Gandhi इस मामले में न्याय संगत अपील दायर करेंगे, हम लड़ेंगे और जीतेंगे। Mallikarjun Kharge ने भी सवाल उठाते हुए कहा कि बार-बार जज बदले जा रहे थे, Rahul Gandhi ने ऐसा कुछ नहीं कहा जिसे लेकर उन्हें सजा दी जाए। हम हाई कोर्ट में अपील करेंगे। db live ki report.